ये एक असाइनमेंट है उन लोगों के लिए जो इनरोल्ड हैं इस कोर्स के अंदर और जो रोज़ाना की बेसिस पे काम कर रहे हैं। और असाइनमेंट क्या है, आपने प्री प्रोसेसिंग के इस 6.3 गाइड के चैप्टर पे जाना है। कैसे ये आया है, मैं इसका लिंक आपको सेंड किया हुआ है साइकिट लर्न के ऊपर। जस्ट अ मिनट, यहाँ पे साइकिट लर्न के ऊपर प्री प्रोसेसिंग डेटा के ऊपर आपने जाना है और ये जितना भी पॉइंट्स लिखे हुए हैं इनको समझना है। स्टैंडर्डाइजेशन क्या होती है, मीन रिमूवल क्या होता है, वेरिएंस स्केलिंग क्या होती है। बेसिकली ये जो हमने किया है ये वेरिएंस स्केलिंग की है और मीन को हमने चेंज किया है, ठीक है। सो आपने पढ़ना है कि स्टैंडर्डाइजेशन क्या होता है बेसिकली, ठीक है, उसकी डेफिनेशन क्या होती है, यहाँ पे सारी चीज़ें लिखी हैं। फिर स्टैंडर्ड स्केलर के बारे में बताया गया, वो देखना है। Scaling to, uh, scaling feature to a range, ये पढ़ना है आपने और ये कोड रन करके देखें, अगर कोड नहीं भी रन करते एक दफ़ा समझ लीजिएगा। फिर यहाँ पे आता है स्केलिंग स्पार्स डेटा, वो क्या होता है वो आपने देखना है। फिर आपने देखना है स्केलिंग डेटा विद आउटलायर्स क्या होते हैं, रोबस्ट स्केलर क्या है, फिर कर्नलिंग क्या होती है, इसको पढ़ने की कोशिश करें, अगर समझ आ गया that's good, otherwise there is one thing जिसको हम बोलते हैं non linear component analysis as a kernel eigen values problem. अगर कोई एडवांस पे जाना चाहे तो ये भी पढ़ लें। फिर आपके पास ये मैपिंग की टेक्निक्स हैं एंड आपने क्या करना है, नॉर्मलाइजेशन तक 6.33.3 यहाँ तक आपने सारा पढ़ना है और फिर हम कल को देखेंगे कि कैटेगोरिकल वेरिएबल्स को इनकोड कैसे किया जाता है, ठीक है। ये आपकी असाइनमेंट है, होपफुली आप इस असाइनमेंट को ज़रूर हल करेंगे, ऑब्वियसली आपने पढ़ना ही है। और कल मैं रैंडमली आपसे क्वेश्चन पूछूंगा स्टार्ट में, फिर हम लेक्चर का आगाज़ करेंगे, राइट। होपफुली आपको समझ आ गई होगी।